नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, फरवरी का महीना आ गया है। इस समय जो है टेम्परेचर थोड़ा बढ़ चुका है और ऐसे बहुत सारे प्लांट हैं जो हमें अभी अप्रैल मई तक फ्लावरिंग करेंगे और उनकी कटिंग अगर अभी हम लगाते हैं तो उसके चलने के चांसेस जो हैं बहुत ज़्यादा हैं। तो ऐसे कौन से कौन से प्लांट हैं जिनको आप इस समय कटिंग से बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं, आज मैं आपसे उनके बारे में बात करूँगी, उनके नाम बताऊँगी और कुछ उनकी केयर टिप्स बताऊँगी। दोस्तों, जो भी प्लांट बताऊँगी वो बहुत ही जल्दी से उसकी कटिंग तैयार होगी, क्योंकि बसंत का महीना है। बसंत के समय आप कोई भी कटिंग लगाते हैं उसके चलने के चांसेस जो होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। जब इस तरह के फूल हमें दिखते हैं, ये दोस्तों नर्सरी से लाया हुआ प्लांट नहीं है, ये खुद की कटिंग तैयार प्लांट है, तो इसके मन में अलग ही खुशी होती है। ये देखिए कितनी बड़ी बड़ी बर्ड्स आई हुई हैं, देखिए ये। तो ये जो है इन्हीं के किनारे फैला प्लांट dahaliya है। तो dahaliya में देखिए इतनी सारी ब्रांच आ रही है। आप इसको तोड़ना है, नीचे इसे पत्तियाँ भी नहीं होनी चाहिए, बस उसको एलोवेरा के जेल में डिप करके अगर आप इसी भी पॉट में लगा देते हैं, मैंने ऐसा करके भी बहुत सारी कटिंग तैयार कर रखी है, तो ये कटिंग जो होती है वो चलने लग जाती है। dahaliya डिफरेंट कलर का है, जो कलर आप चाहें इस समय आप नर्सरी से भी प्लांट लेके आते हैं तो उसके साइड से जो ब्रांचेस निकल रही हैं उस ब्रांच को तोड़ के लगाइए, बहुत जल्दी चलेगी और फ्लावरिंग पर आएगी। क्योंकि और समय तो कटिंग हमारी चल भी जाती है तो फ्लावरिंग पर आने में समय लगता है, पर बसंत के मौसम में आपका प्लांट बिना फ्लावर दिए हुए नहीं जाएगा, हंड्रेड परसेंट वो फ्लावरिंग करेगा। तो इसलिए जो है इसकी कटिंग हम इस समय आज जरूर लगानी चाहिए। सेकंड नंबर दोस्तों annual crysenthimum है। ये आपको हर जगह इस समय दिख जाएगा, बगीचों वगैरह में, किसी पार्क में जाते हैं वहाँ पर भी। तो इसकी भी आपको एक छोटी सी भी कटिंग मिल जाती है, इसको तोड़ के लाएं और नीचे के पत्ते हटा के इसकी कटिंग लगाएंगे। जैसे हमारे क्राइसेंथेमम के प्लांट लगते थे वैसे ही annual crysenthimum का प्लांट भी लग जाता है। इसके पत्ते बारीक बारीक से पत्ते बहुत सुंदर होते हैं। ये प्लांट पूरी साल नहीं होता है, बस अप्रैल मई तक ही ये प्लांट फ्लावरिंग करेंगे। और इस समय जो है जैसे यही प्लांट है, इसकी बर्ड सहित इसको मैं तोड़ूंगी तो बर्ड सहित भी ये प्लांट लग जाते हैं। तो annual crysenthimum सेकंड प्लांट है। थर्ड नंबर पर दोस्तों जेरेनियम के लिए भी ये बिल्कुल फेवरेबल सीजन होता है। इस समय जेरेनियम को जो है बहुत पसंद होता है मैदानी क्षेत्रों में, चूंकि गर्मियों में बहुत गर्म होता है, पर इस समय के प्लांट में इसकी कटिंग अगर हम लगाते हैं तो बिल्कुल बर्ड सहित भी आप लगा दें तो मैं मानती हूँ कि इसका रिजल्ट जो होगा आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। बस एलोवेरा के जेल में डिप करके प्लांट में जो है जिस जगह पर लगाएं, इसी प्लांट में भी लगा दें तो उसकी सॉइल को मॉइस्ट रखें, बहुत ज़्यादा पानी ना दें और बार बार कटिंग को नहीं हिलाएंगे तो आपकी कटिंग ज़रूर हंड्रेड परसेंट चलेगी। जो कलर आपके पास नहीं है वो ला सकते हैं किसी फ्रेंड से, और जो उनके पास नहीं उनको दे सकते हैं। तो एक्सचेंज करने के लिए बसंत का मौसम जो होता है बहुत बढ़िया होता है। फरवरी के मौसम में हर तरह की कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। नेक्स्ट दोस्तों गजनिया का प्लांट होता है। गजनिया का प्लांट दोस्तों कटिंग से तैयार तो होता है, पर इसको डिवाइड मेथड से तैयार करना ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसमें बहुत सारे कलर होते हैं, बहुत फुल ब्लूमिंग पर होगा, जहाँ पर भी आप जाएँगे तो इसमें जो है साइड से एक पब निकाल के अगर आप ले जाते हैं कहीं से तो उसको भी लगाएँगे तो या आप एक से अनेक प्लांट बनाना चाहते हैं तो इस समय इसके बहुत आसानी से बन जाते हैं। दोस्तों, जगह नहीं बची है पिटोनिया के लिए, देखिए इतने खिल रहे हैं मेरे व्हाइट पिटोनिया, देखिए कितने हैवी ब्लूमिंग हो रही है। तो इनकी भी कटिंग जो है हम लगा सकते हैं, इसी कटिंग को थोड़ा चलने में समय लगता है, पर एक डंडी तोड़िए, नीचे से पत्ते हटा के जोड़े जिसमें चार पाँच ब्रांचेज हों तो उस कटिंग को भी आप लगाएँगे तो लग जाएगी। अभी मैंने आपको जेरेनियम का एक प्लांट बताया था, वैसे ही दोस्तों जेरेनियम आई भी होता है, इसकी भी कटिंग से हम इसके ढेरों प्लांट इसमें बना सकते हैं। मेरे पास दो कलर हैं, तो देखिए ब्रांच आ रही है, साइड ब्रांच को तोड़कर नीचे की पत्तियाँ हटा के इसको लगाते हैं तो ये लग जाएगा। दोस्तों ये खूबसूरत प्लांट डेंथस होता है जो पूरी साल बना रहता है और ये जो है साल के अधिकतर महीनों में जो है फ्लावरिंग करता है। जब बहुत तेज़ गर्मी होती है उस समय इस पर कई बार इंसेक्ट का अटैक और बहुत बारिश में गलने डर रहता है। बाकी जो है इसकी सही केयर करें तो इसको कटिंग से आप बनाएं, एक से बहुत सारे प्लांट बन जाते हैं। तो इसको भी फरवरी के महीने में कटिंग से लगाना बहुत अच्छा होता है। दोस्तों ये बिगोनिया है, इसको सही मायने में बहुत कम केयर चाहिए, ज़्यादा केयर में ही ये प्लांट जो होता है ख़राब होता है। ये देखिए बहुत सारी इसकी ब्रांच निकली हुई हैं, एक ब्रांच को तोड़ के नीचे के पत्ते हटा के इसके फ्लावर सहित भी लगाते हैं तो ये कटिंग जो है आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगी। तरह तरह के कलर होते हैं, इसके पत्ते अपने आप में बहुत खूबसूरत होते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटी बैक्स बिगोनिया की कटिंग इस समय जो है तैयार कर सकते हैं। छायादार जगह में पूरी साल इस प्लांट को चला सकते हैं। गर्मियों में थोड़ा इसको मॉइस्चर की ज़रूरत होती है तो मेरे पास तो ये प्लांट जो है पूरी साल बना रहता है। ये देखिए सिल्वर बिगोनिया है, इसके पत्ते इस तरह से होते हैं। और ये देखिए बिगोनिया की एक खूबसूरत वैरायटी ये है। तो बसंत आने से इसके पत्तों पर ज़्यादा खूबसूरती बढ़ती है। दोस्तों ये देखिए खूबसूरत इम्पेशन, इम्पेशन की आप बहुत सारी वैरायटी मिलती है, बहुत सारे कलर में मिलता है। छोटी से छोटी दो इंच तक की कटिंग में भी जिसमें एक नोड एरिया हो, उसको मतलब नोड एरिया जहाँ पर से पत्ते लगे होते हैं, पत्तों को हटाकर इनको लगाएंगे तो ये प्लांट भी कटिंग से इस समय तैयार कर सकते हैं। ये डबल कलर, सिंगल कलर, सभी तरह के कलर में ये प्लांट हमको मिल जाता है। दोस्तों ये साल्विया है, साल्विया सभी का जाना पहचाना होता है और साल्विया में भी देसी वेराइटी है। देसी वेराइटी ना हो तो हाइब्रिड वेराइटी भी जो होती है, देखिए अगर आपके प्लांट में कई ब्रांचेज आ गई हैं तो इसकी एक ब्रांच तोड़ के लगाएंगे तो ये भी अप्रैल मई तक ढेरों फूल देते हैं। और इसकी सही तरह से केयर की जाए तो मैंने देखा है कि भरपूर गर्मी में भी ये प्लांट मरता नहीं, हमारे पास बना रहता है, भले इसके फ्लावरिंग थोड़ी सी कम होती है। दोस्तों ये ऑर्नामेंटल कैबेज है। ऑर्नामेंटल कैबेज दोस्तों ये बहुत ही सुंदर लगता है इस समय। जब तक टेम्परेचर जो है 35 के डिग्री के आसपास, 30-35 डिग्री आसपास रहता है, तब तक इस प्लांट में इसी तरह के ऐसा लगता है कि बस इसको तोड़ना ही है, पूरा रेडी है, पर इसको तोड़ना नहीं है, ये ऐसे खूबसूरत दिखाई देता है। तो इसकी साइड से ब्रांचेस निकलती हैं, तो उन्हीं ब्रांचेस से देखिए दोस्तों दो कलर में कॉमन मिलता है, उन्हीं ब्रांच को तोड़कर आप अलग करके एक नया प्लांट बना सकते हैं। ये प्लांट ऐसा है जिसको हम साल भर तक अपने पास बचा के रख सकते हैं, पर इसका जो ये खूबसूरत कलर है वो आपको इसी सीजन में विंटर में ही देखने को मिलेगा।
ये देखिए, ये ज़्यादा धूप में रखा था तो इसमें बीच में ग्रीन ग्रीन कलर कर दिया है। इसको बहुत ज़्यादा सनलाइट नहीं चाहिए, बस एक थोड़ी सी सुबह की एक दो घंटे की धूप है। अब मैं इसको फिर से छाया मिला, कटिंग बना रखी, कटिंग से रेडी है ये प्लांट। दोस्तों kalancho के प्लांट इस समय आपको बहुत जगह पे मिल जाते हैं। आपके किसी भी फ्रेंड्स के पास जो कलर आपके पास नहीं है, उनकी बर्ड सहित खिलने वाली बर्ड सहित आप प्लांट लाएंगे तब भी हंड्रेड परसेंट ये प्लांट चल जाता है। इस समय जो है इस पर इंसेक्ट का अटैक भी कम होता है, क्योंकि इनको ठंड पसंद होती है। जैसे ही गर्मी पड़ती है तो इन पर इंसेक्ट का अटैक ज़्यादा होने लग जाता है। तो इस प्लांट की कटिंग भी इस समय हम आसानी से लगा सकते हैं। दोस्तों एक कॉस्मोस होता है जो येलो कलर का होता है और ये वाला जो बारीक पत्तों वाला है ये विंटर में ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। तो इसकी कटिंग मैंने लगाई और आसानी से लग जाती है। ये देखिए, कुछ दिन पहले ही मैंने इसकी कटिंग तोड़ के लगाई और ये कटिंग इसकी चलने लग गई है। तो ये कॉस्मोस जो होते हैं आमतौर पर नर्सरी मुझे कम ही मिलते हैं, तो मेरे को बहुत दिन से मैंने ऑनलाइन इसके बीज मंगा के इस साल से मैं इसके बीज भी सेव करके रखूँगी और कटिंग से इसके ढेरों प्लांट तैयार कर रही हूँ। दोस्तों नेक्स्ट खूबसूरत प्लांट दोस्तों डॉग फ्लावर है। डॉग फ्लावर जो है ये बहुत सारे कलर में होता है, तो इसकी भी जो है एक डंडी तोड़िए और नीचे के पत्ते हटाइए। ये प्लांट भी इस समय आसानी से कटिंग से आप तैयार कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जो है जब इस पर सीड पॉट बनते हैं तो सीड पॉट जो होते हैं उनको तैयार होने के बाद सेव कर, करेंगे आप। इसी तरह खूबसूरत प्लांट दोस्तों कैलेंडुला होता है। कैलेंडुला जो होता है कि साइड से जो है इसमें बहुत सारी ब्रांचेस निकलती हैं, तो उन ब्रांच को तोड़ के लगाने से ये प्लांट लग जाता है, पर उसकी स्पीड थोड़ी सी स्लो होती है, मतलब कुछ ये टाइम लेते हैं। वैसे इस प्लांट को जो होता है सीड से ग्रो करना बहुत अच्छा होता है। मेरे पास सारे प्लांट कैलेंडुला के जो हैं ये देखिए मल्टी पेटल्स हैं, सब मैंने जो है सीड से ग्रो कर रखे हैं। दोस्तों जरबेरा भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। इसमें जो है इसको डिवाइड करेंगे तो इस समय जो है एक से देखिए जहाँ जितने भी फ्लावर्स प्लांट में आते हैं उतनी ज़्यादा उसके अंदर ब्रांचेस पैदा होती हैं। तो ये जो है एक से दो, ये देखिए ये दो बन गए हैं प्लांट। इनको अगर हम अलग करें तो इस समय जो है आसानी से डिवाइड हो जाते हैं और प्लांट के मरने के चांसेस कम रहते हैं। दोस्तों गेंदा मैरीगोल्ड हमारा अभी बहुत लंबा साथ निभाएंगे, इनकी भी आप जो है कटिंग लगाएं तो ये कटिंग से बहुत आसानी से इस समय तैयार हो जाते हैं, क्योंकि प्लांट परिपक्व होता है जिसमें कटिंग हम लगाते हैं तो उनकी कटिंग से कुछ ही दिन में जिनमें अगर आपकी कलियां बनी हुई हैं ऐसे भी अगर आप लगा दें तो ये प्लांट जो है चल जाते हैं। तो इसको भी इस समय हम कटिंग से आसानी से तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कटिंग से तैयार प्लांट में कितने सारे फ्लावर्स आए हुए हैं। दोस्तों ये जाफरी है, तो जाफरी जो होता है ये भी बहुत लंबे समय तक फ्लावरिंग करता है। इसकी भी इस समय कटिंग लगाएंगे तो कुछ ही दिन में आपके पास नया प्लांट तैयार हो जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो इसको लिए ये फेवरेट समय होता है, फेवरेट समय होता है इसका, तो इस समय इसकी कटिंग लगानी चाहिए। रोज़ प्लांट की कटिंग आप लगाएं, देसी रोज़ में आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे और हो सकता है कि आपका प्लांट इसी सीजन में आपको फ्लावरिंग भी दे जाए, क्योंकि ये बहुत अच्छे समय है। इस समय इसे भरपूर फ़ायदा उठाइए और ढेरों इनकी कटिंग लगाइए। भीनी भीनी खुशबू आती है, मेडिसिनल प्लांट भी होता है, तो रोज़ की कटिंग लगाने का बेहतरीन समय है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैंने आपसे कटिंग से तैयार होने वाले फरवरी के महीने बसंत के मौसम में कौन कौन से ऐसे प्लांट हैं जो आसानी से बहुत ही जल्दी कटिंग से तैयार होंगे और अभी लंबे समय तक उनको फ्लावरिंग देंगे, उनके बारे में बताया। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।